हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Eklavya Study Point में। मेरा नाम है satender pratap और आज अब आ, हम चैप्टर पढ़ेंगे फिफ्थ। तो दोस्तों जैसे कि आप अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, चैप्टर नंबर फाइव है हमारे सामने, Contemporary south asia यानी कि समकालीन दक्षिण एशिया के बारे में पढ़ेंगे हम डिटेल में। तो शुरू करते हैं अपना टॉपिक। हालांकि मैंने वीडियो पहले भी बना रखी है, लेकिन मैं वीडियो दोबारा से अपलोड इसलिए कर रहा हूँ, मैं आपको बता दूं क्योंकि मैंने पहले जो वीडियो बनाए थे वो कई पार्ट में थी, पार्ट वन टू थ्री फोर, हो सकता है पाँच पाँच छः छः सात सात पार्ट में। तो ये ना काफ़ी दिक्कत होती थी ढूंढने में, तो इसलिए मैं इन सारे पार्ट को हटा के एक या दो पार्ट में ही कवर कर दूंगा सारी वीडियो, तो इसलिए मुझे दोबारा बनानी पड़ रही है। तो आप ध्यान से देखें और समझने की कोशिश करें। सबसे पहला टॉपिक आपके सामने है समकालीन दक्षिण एशिया, ठीक है, यानी कि दक्षिण एशिया में कौन से देश हैं। तो दोस्तों दक्षिण एशिया में जो देश आते हैं, मेनली हम बात करें तो इसमें सात देश थे, लेकिन एक आठवां भी जुड़ा है, अफगानिस्तान है, यानी कि हम आठ देश बोल सकते हैं। तो पहला है भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका, नेपाल, भूटान, मालदीव एंड अफगानिस्तान। अफगानिस्तान इसका आठवां देश है जो कि बाद में जुड़ा है, तो इस तरीके से इसकी संख्या जो हो जाती है वो आठ हो जाती है। तो आपको दक्षिण एशिया में आप इसको पढ़ सकते हो। फिर एक चीज़ क्या है कि कोई ये पूछ ले कि भाई दक्षिण एशिया जो है उसकी भौगोलिक विशेषता बताओ, तो भौगोलिक विशेषता दोस्तों बहुत आसान है। अगर हम बात करें, आपको मैप देखना आता होगा, जैसे मान लो मैप में हम देखते हैं ऊपर क्या होता है, ऊपर होता है नॉर्थ यानी उत्तर, नीचे होता है साउथ यानी दक्षिण। इधर अगर हम करते हैं बात तो ये ईस्ट होता है एंड इधर करें तो ये होता है वेस्ट। तो इस दक्षिण एशिया की अगर हम बात करें, उत्तर, उत्तर में ऊपर है हिमालय की पर्वत श्रृंखला, यानी ऊपर बात करें उत्तर में है हिमालय, और पूर्व की बात करें तो इधर है बंगाल की खाड़ी। अगर आप नक्शे में देखोगे तो आपको पता लग जाएगा। दक्षिण की बात करें तो दक्षिण में है हिंद महासागर, नीचे है हिंद महासागर। अगर पश्चिम की बात करें तो पश्चिम में है अरब सागर, यहाँ पे अरब सागर। तो इस तरीके से है दोस्तों ये पूरा। इतनी कम जगह में मैं आपको अच्छे से समझा नहीं पाया हूँ, आप समझ जाना, आप मैप में देख लेना, आप वहाँ पे अच्छे से समझ पाओगे। अब आते हैं हम अपने टॉपिक पे। क्वेश्चन नंबर हमारा थर्ड है, तीसरा क्वेश्चन ये है कि दक्षिण एशिया के किन देशों में, मतलब जो दक्षिण एशिया के जो देश हैं उन देशों में कैसी शासन व्यवस्था है। तो दक्षिण एशिया के मेन अगर हम आठ देशों की बात करते हैं तो यहाँ पे हम सात ही पढ़ेंगे और इन सातों की शासन व्यवस्था को पढ़ लेते हैं। भारत और श्रीलंका सिर्फ दो देश ऐसे हैं दक्षिण एशिया में जहाँ शुरू से ही लोकतंत्र है, यानी लोकतंत्र सफल है। आपको पता होगा जो भारत है यानी हमारा जो इंडिया है ये नाइनटीन फोर्टी सेवन में आज़ाद हुआ था, और श्रीलंका की बात करें तो ये नाइनटीन फोर्टी एट में आज़ाद हुआ था। जब से ये दोनों देश आज़ाद हुए तब से लेके आज तक क्या है, यहाँ पे लोकतंत्र सफलतापूर्वक कायम है। नेपाल और भूटान की बात करें तो यहाँ पे दोस्तों राजतंत्र है। पाकिस्तान और बांग्लादेश की बात करें तो यहाँ पे लोकतंत्र और सैनिक दोनों तरह का शासन है। मालदीव की बात करें तो यहाँ पे अध्यक्षात्मक प्रणाली है, और बाद में क्या है यहाँ पे भी लोकतंत्र के लिए काम चला है और बहुदलीय, अ, पार्टी व्यवस्था शुरू हो चुकी है। ठीक है, एमडीपी उस पार्टी का नाम है, मालदीवियन डेमोक्रेटिक पार्टी, आप ये देख, देख सकते हो अपनी बुक में।
अगला क्वेश्चन दोस्तों ये है कि दक्षिण एशिया जो है, दक्षिण एशियाई देशों में लोकतंत्र सबकी पहली पसंद है। क्या हुआ था दोस्तों कि यहाँ पे एक सर्वे करवाया गया था दक्षिण एशिया के पाँच देशों में। उन देशों से ये पूछा गया कि भाई कौन सी शासन व्यवस्था सबसे बेहतर है आपकी नज़रों में, तो सबने क्या करा, लोकतंत्र को समर्थन करा, यानी कि लोकतंत्र को सबसे ज़्यादा पसंद करते हैं दक्षिण एशिया में। अगला क्वेश्चन देखो दोस्तों, ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि पाकिस्तान में सेना और लोकतंत्र दोनों तरह का शासन है, लेकिन कैसे कैसे मतलब वहाँ पे नेता रहे हैं, उनका क्रम बताना है। जैसे अगर हम बात करें अपने देश की तो आपको पता होगा हमारा देश 47 में आज़ाद हुआ था, पहले प्रधानमंत्री नेहरू जी बने थे, नेहरू जी के बाद शास्त्री जी बने थे, शास्त्री जी के बाद इंदिरा गांधी, ठीक है, इंदिरा गांधी, उसके बाद मोरारजी देसाई, फिर चौधरी चरण सिंह, फिर इंदिरा गांधी, फिर इंदिरा गांधी की मौत के बाद राजीव गांधी, ठीक है, नरसिम्हा राव, इस तरीके से हमारा पूरा का पूरा चलता है। तो हम बात करें पाकिस्तान की, पाकिस्तान में पहले थे जनरल अयूब खान, उनके बाद थे जनरल याहिया खान, उनके बाद आए जुल्फिकार अली भुट्टो, फिर आई बेनजीर भुट्टो, फिर परवेज़ मुशर्रफ, फिर नवाज शरीफ। मेनली अगर हम बात करें तो इस तरीके से ये नेता थे पाकिस्तान में। आप एनसीईआरटी की बुक में देखोगे आपको सब कुछ मिला है, बस मैंने यहाँ पे क्या करा है, एनसीईआरटी के बुक में से टू द पॉइंट लिखने का प्रयास करा है, जो कि बहुत आपको फायदा पहुंचाएगा। आपको क्या करना है, साथ के साथ ये नोट डाउन भी करते चलना है। अगला देखो आपके सामने स्क्रीन पे क्वेश्चन है कि पाकिस्तान में लोकतंत्र के स्थायी ना रह पाने के पीछे क्या कारण है। मैंने यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट इसलिए लिखा है क्योंकि दोस्तों ये पेपर में बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि पाकिस्तान जो है यहाँ पे लोकतंत्र के स्थायी ना रह पाने के पीछे क्या कारण है, क्यों यहाँ पे लोकतंत्र स्थायी नहीं रह पाता है, ऐसा भाई क्या रीजन है। तो आपको पता होगा कि भाई पाकिस्तान जो है यहाँ पे सेना का शासन ज़्यादा रहता है, यानी सैनिक, धर्मगुरु और भूस्वामी जो लोग होते हैं इनका ज़्यादा दबदबा है। दूसरी चीज़ जो सबसे इंपॉर्टेंट बनी रहती है ये है भारत और पाकिस्तान के बीच का रिश्ता। भारत और पाकिस्तान के बीच का रिश्ता कुछ इस तरीके से है कि मतलब उनके बीच में तनातनी रहती ही रहती है, हमेशा भारत और पाकिस्तान के बीच में तनातनी रहती है, इस कारण भी यहाँ पे सैनिक शासन को बढ़ावा मिल रहा है। तीसरा रीजन है कि अमेरिका और पश्चिमी देशों की बात करें तो इन्होंने अपने स्वार्थ के लिए सैनिक शासन को बढ़ावा दिया है पाकिस्तान में। <clears throat> आपको ये भी पता होगा कि पाकिस्तान जो है दोस्तों वो अमेरिका के ज़्यादा करीब रहा है, और आपको पता है चाइना जैसे देश भी आज के टाइम पे चाइना जैसे देशों के ज़्यादा करीब है। तो सबने क्या करा है, अपने अपने फ़ायदे के लिए पाकिस्तान को नुकसान ही पहुंचाया एक तरह से हम ये कह सकते हैं। तो ये हमारा क्वेश्चन यहाँ से हो जाएगा, आपको ये क्वेश्चन ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन है बांग्लादेश संकट की पूरी कहानी बताओ। बांग्लादेश जो संकट है उसकी पूरी कहानी बतानी है। तो दोस्तों इसकी जो कहानी है ये बहुत बड़ी कहानी है, मैं आपको समझाता हूँ। तो दोस्तों क्वेश्चन हमारे सामने ये है कि बांग्लादेश संकट की पूरी कहानी बताओ। तो बांग्लादेश आपको पता होगा, अगर हम भारत का मैप देखते हैं तो ऊपर जम्मू कश्मीर कुछ इस तरीके से मिलेगा हमें, ठीक है, यहाँ जगह कम होने की वजह से मैं ज़्यादा नहीं बनाऊंगा। फिर इधर जब हम आते हैं तो यहाँ पे एक देश मिलता है हमको, आप ध्यान से देखोगे तो बांग्लादेश, यानी ये पाकिस्तान ही था। पाकिस्तान जो बटे थे वो दो थे, एक पूर्वी पाकिस्तान एक पश्चिमी पाकिस्तान। अब ये जो दो पाकिस्तान थे इसमें से एक था पूर्वी पाकिस्तान, बांग्लादेश हम इसको अभी नहीं बोलेंगे। क्यों नहीं बोलेंगे मैं आपको पूरा बताता हूँ, समझाता हूँ, ध्यान से देखो। बांग्लादेश पाकिस्तान का अंग था और पूर्वी पाकिस्तान कहते थे इसको। ये बंगाल और असम के हिस्सों को काट कर बनाया गया था। पाकिस्तान यहाँ पे अपना दबदबा बना, बना रहा था। पाकिस्तान क्या करता था भाई, इनके साथ दबदबा दिखाता था, यानी जबरन मतलब इनके साथ गलत कर रहा था। गलत क्या कर रहा था, जबरन इन पे उर्दू भाषा थोप रहा था और यहाँ की जो संस्कृति थी, बंगाली संस्कृति असम से जुड़ी हुई, उसको नष्ट कर रहा था ये। तो इसके विरोध में क्या हुआ, यहाँ की जनता ने, इसका विरोध यहाँ की जनता ने शुरू कर दिया। पश्चिमी पाकिस्तान के खिलाफ शेख मुजीबुर रहमान जो थे उनके नेतृत्व में जनसंघर्ष छिड़ गया। शेख मुजीब की पार्टी जो थी आवामी लीग, यानी जब देखो उन्होंने इन पे जबरन उर्दू भाषा थोपने की कोशिश की गई तो वहाँ की जनता ने विरोध करा। अब जब विरोध हुआ तो भाई पश्चिमी पाकिस्तान के खिलाफ एक नेता थे शेख मुजीब रहमान, इन्होंने नेतृत्व किया और संघर्ष छेड़ दिया। सबसे आगे शेख मुजीब, उनके पीछे हजारों की जनसंख्या लोग। शेख मुजीब को की जो पार्टी थी उसका नाम था आवामी लीग, आपको याद रखना है आवामी लीग। वहाँ क्या हुआ, उन्होंने 1970 में सभी सीटों पर विजय मिली थी उनको। शेख मुजीब को क्या कर लिया गया, गिरफ्तार कर लिया गया। और याहिया खान थे उस टाइम पे नेता, याहिया खान जो पाकिस्तान से थे, उन्होंने क्या करा, पाक सेना को वहां पे भेजा और बंगाली जो जनता थी उनके आंदोलन को कुचलने की कोशिश की। हजारों लोग क्या हो गए, मारे गए और बहुत सारे इसी टाइम पे लाखों लोग जो थे, शरणार्थी जो थे, वो भारत की तरफ भागे। ठीक है, अब ऐसे में समस्या आ गई भारत के सामने कि भाई इतनी ज़्यादा शरणार्थियों को रखना कहाँ पे है, कैसे रखा जाए। अब ऐसे में इंदिरा गांधी हमारी प्रधानमंत्री थी उस टाइम पे, तो इंदिरा गांधी ने दिमाग लगाया और उन्होंने क्या करा, इंदिरा गांधी ने फ़ायदा उठाया इन दोनों की लड़ाइयों का। आपने वो कहावत सुनी होगी, जब दो बिल्लियाँ आपस में लड़ रही होती हैं तो एक बंदर फ़ायदा उठा लेता है, वो कहानी आपको याद होगी। तो कुछ इसी तरीके से हुआ कि इंदिरा गांधी ने इन दोनों की लड़ाई का फ़ायदा उठाया, बांग्लादेश को, ये जो पूर्वी पाकिस्तान है इसको अपना समर्थन दे दिया और भाई इस तरीके से भारत और पाकिस्तान के बीच में 1971 में युद्ध हुआ और भारत युद्ध को जीत गया। उसके बाद क्या हुआ, जो ये पूर्वी पाकिस्तान था ये एक स्वतंत्र देश बन गया जिसको बांग्लादेश कहा जाता है। तो I hope आपको ये समझ में आया होगा, आप एनसीईआरटी में पढ़ लेना, आपको वहाँ डिटेल में मिलेगा इसके बारे में। ठीक है दोस्तों, तो बांग्लादेश यहाँ से एक स्वतंत्र देश बन गया था। अब चलते हैं हम अपने आगे टॉपिक पे। अगला टॉपिक है हमारा नेपाल। हमें बताना है कि नेपाल में कैसा सिस्टम था। नेपाल में आपको पता होगा राजतंत्र था, यानी यहाँ पे राजा का शासन होता था। नेपाल क्या है, एक प्राचीन समय से ही एक हिंदू देश है जो कि भारत के आप देखोगे ऊपर की साइड बना हुआ है।
ठीक है, उत्तर भारत में है। और नेपाल जो था यहाँ पे राजतंत्र था, पर वहाँ की जनता जो थी वो चाहती थी कि उत्तरदायी शासन हो, इसके लिए आवाज़ उठा रही थी। जनता मतलब लोकतंत्र चाह रही थी। राजा ने क्या कर रखा था, सेना को अपने कब्जे में कर रखा था और सेना के द्वारा पूरा नियंत्रण बना रखा था। अब उन्नीस सौ उन्नीस सौ नब्बे में क्या हुआ, एक सफल जन आंदोलन हुआ, यानी कि जनता राजा से बहुत ज़्यादा नाराज हो गई थी, राजा से गुस्से में आ चुकी थी। जनता ने क्या करा, एक आंदोलन कर दिया। राजा ने लोकतांत्रिक संविधान की मांग मान ली। फिर उनके दबाव में जो मांग थी संविधान की वो मान ली इन्होंने, राजा ने। नेपाल में लोकतंत्र ज़्यादा कामयाब नहीं रहा। माओवादी जो थे उनका प्रभाव यहाँ पे बहुत ज़्यादा है, आपको पता होगा ये माओवाद वगैरह नक्सलवाद कहीं ना कहीं इन्हीं से निकला है। माओवादियों के बीच में, माओवादी जो थे उनका राजा तथा अभिजनों से सशस्त्र विद्रोह जारी रहा, यानी माओवादी लोग बिल्कुल इनके खिलाफ थे। अब यहाँ पे लड़ाई हो गई तीन जगह, एक तरफ है माओवादी लोग, एक तरफ तो राजा है, राजा से ही माओवादी और सत्ताधारी अभिजन, यानी जो भी राजा के चेले वगैरह होंगे, सत्ताधारी होंगे या राजा के साथ जो सत्ता में शामिल होंगे, उन सभी से माओवादियों की लड़ाई हो गई। संघर्ष चला भाई बहुत ज़्यादा, माओवादी, राजा की सेना और लोकतंत्र समर्थक, इस तरीके से। एक तरफ तो थी भाई राजा की सेना, राजा की सेना, दूसरी तरफ थे माओवादी लोग और तीसरी तरफ थे लोकतंत्र समर्थक जो कहते थे कि भाई हमें लोकतंत्र चाहिए, कुछ इस तरीके से। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों आगे देखो, 2002 में क्या हुआ, राजा ने संसद भंग कर दी। इससे जो थोड़ा बहुत लोकतंत्र बचा हुआ था वो भी खत्म हो गया। राजा ने क्या करा, संसद को ही खत्म कर दिया वहां पे। फिर 2006 में क्या हुआ, पूरे देश में लोकतंत्र समर्थक प्रदर्शन हुए। यानी क्या हुआ था दोस्तों, 2006 में ना पूरा का पूरा नेपाल एक साथ आ गया था और सबने मिलकर राजा का विरोध कर दिया था, बोला था भाई इस बार राजा को तो खत्म करना ही है, अब यहाँ पे आएगा तो सिर्फ और सिर्फ लोकतंत्र आएगा। वहां पे जो सात पार्टियां थी, यानी सेवन पार्टी अलायंस, अलायंस का मतलब होता है गठबंधन, यानी सात पार्टियों ने गठबंधन बना लिया। माओवादी लोग भी उनके साथ हो गए, सामाजिक कार्यकर्ता भी साथ हो गए और जनता भी साथ हो गई, सारे साथ आ गए और राजा का विरोध कर दिया। फिर वहां पे क्या हुआ, संविधान सभा के लिए काम चल रहा था और बाद में राजा ने उनकी मांग मान ली थी। संविधान सभा के लिए काम चल रहा था, माओवादियों ने भी संघर्ष छोड़ दिया था जब राजा ने बात मान ही ली है तो। इस तरह से नेपाल में फिर लोकतंत्र के लिए काम शुरू हुआ, नेपाल का संविधान बनाया गया और इस तरीके से नेपाल जो था बाद में राजतंत्र से एक लोकतंत्र देश बन गया। यानी अब वहां के जो लोग थे वो राजा से अतीत से ही जुड़े हुए थे। लोग पता है क्या चाहते थे, लोग चाहते थे कि राजा तो रहे क्योंकि उनकी संस्कृति परंपरा में है ऐसा, लेकिन वो ये नहीं चाहते थे कि राजा के पास इतने ज़्यादा अधिकारों की वो सत्ता को का दुरुपयोग करें। ठीक है, तो इस तरीके से वहां पे लोकतंत्र आया। तो ये तो थी नेपाल की कहानी। इसके बाद दोस्तों अगली कहानी हमारी श्रीलंका की।
दोस्तों क्वेश्चन हमारे सामने है, श्रीलंका के जातीय संघर्ष के बारे में बताओ। आपको पता है अगर हम भारत का मैप देखते हैं अगर नीचे तो कुछ इस तरीके से है दक्षिण भारत, और यहाँ पे एक देश कुछ इस तरीके से मिलता है, इस देश का नाम है श्रीलंका। और आपको ये भी पता होगा श्रीलंका का जो पुराना नाम था वो था सिलोन, यानी श्रीलंका का पुराना नाम था सिलोन। तो श्रीलंका का पुराना नाम सिलोन है दोस्तों। इसकी जो आज़ादी मिली थी इसको ये 1948 में मिली थी, यानी हमसे एक साल बाद। और जब से आज़ादी मिली है तब से यहाँ पे लोकतंत्र कायम है। लेकिन श्रीलंका में भी एक समस्या है, वो समस्या क्या है, यहाँ पे जातीय समस्या है। जातीय समस्या क्या है मैं आपको समझा देता हूँ कि हमारे जो तमिलनाडु साइड के लोग थे, तमिल लोग थे, वो वहाँ से आके बस गए श्रीलंका में। अब श्रीलंका में रहते हैं जो लोग उनको बोला जाता है सिंगली, और जो भारत से जाके वहाँ बस गए उनको बोला जाता है तमिल। सिंगली और तमिल लोगों के बीच में है भाई लड़ाई, क्योंकि जो सिंगली लोग हैं वो ये कहते हैं कि तमिलों को जरा सी भी रियायत नहीं देनी चाहिए, उनको यहाँ से भगा देना चाहिए इस तरीके से। तो ये क्या समस्या पड़ते हैं इसको, भारत में से जा बसने वाले तमिलों को लेकर वहाँ पे विवाद है। श्रीलंका के मूल निवासी को सिंगली कहा जाता है, और भारतीय जो वहाँ पे तमिल लोग हैं उनको, जो भारतीय हैं उनको तमिल लोग, तमिल कहा जाता है। सिंगली और तमिलों को बिल्कुल, जो सिंगली हैं वो तमिलों को बिल्कुल भी पसंद नहीं करते। उनका मानना है कि भारत के तमिलों के साथ जरा सी भी रियायत नहीं बरतनी चाहिए, क्योंकि श्रीलंका जो है वो सिर्फ और सिर्फ सिंगली लोगों का है। ठीक है, तो तमिल लोगों का एक संगठन है, उग्र तमिल संगठन, जिसको हम कहते हैं लिट्टे। अब क्वेश्चन दोस्तों यहाँ लिट्टे से क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आता है, तो इसलिए मैं लिख देता हूँ साइड में, मोस्ट इंपॉर्टेंट आपको लिट्टे याद रखना है। लिट्टे का पूरा नाम है liberation tigers of Tamil Eelam, ये संगठन, ठीक है दोस्तों, श्रीलंका में तमिलों के लिए एक अलग देश की मांग कर रहा है, और श्रीलंका में उत्तर पूर्वी हिस्से पर लिट्टे का नियंत्रण है। ठीक है, उत्तर पूर्वी ये वाला जो हिस्सा है यहाँ पे इनका नियंत्रण है। अब ये कहते हैं भाई कि यहाँ पे अलग देश बना दो तमिलों के लिए, क्या ऐसा कोई पसंद करेगा? मान लो हम भारतीय हैं, हम देश में रहते हैं, हमारे देश में कोई विदेशी आके बस जाए और वो हमसे ये बोलें कि भाई हमारे यहाँ पे जनसंख्या ज़्यादा है, हमारे लिए अलग देश बना दो, तो क्या हमको ये पसंद आएगा? बिल्कुल भी पसंद नहीं आएगा। सेम यही कंडीशन श्रीलंका के साथ है। क्यों भाई श्रीलंका उनको बनाएगा? श्रीलंका नहीं देगा अपनी ज़मीन जरा सी भी, कोई भी नहीं चाहता दुनिया में ऐसा। तो यही विवाद बन जाता है भारत और श्रीलंका के बीच में। और जब वहाँ पे तमिलों के साथ गलत होता है, अत्याचार होता है, तो हमारे जो तमिल लोग हैं जो इसमें रहते हैं, तमिलनाडु साइड रहते हैं लोग, ये हमारी सरकार पर दबाव बनाते हैं कि भाई हमारे तमिल भाइयों के साथ श्रीलंका में गलत हो रहा है, सरकार कुछ करे। अब भाई सरकार क्या करे? सरकार ऐसे में क्या हुआ कि भारतीय सरकार उस टाइम पे राजीव गांधी वगैरह थे पीएम, तो राजीव गांधी जो थे उन्होंने श्रीलंका का दौरा किया और श्रीलंका से बात करने की कोशिश की, तो श्रीलंका को ये चीज़ें पसंद नहीं आई। उन्हें लगा कि भाई ये जो भारत है वो हमारे अंदरूनी मामले में दखल अंदाजी कर रहा है, एक ये भी समस्या है। 1987 में हमने अपनी शांति सेना भेजी थी यहाँ पर समझौता कराने के लिए। भारत ने अपनी शांति सेना उन्नीस सौ सत्तासी में श्रीलंका में भेजी समझौता कराने के लिए, लेकिन क्या हुआ, वो वापस आ गई 1989 में, यानी दो साल के बाद वापस आ गई और समझौता भी नहीं हो पाया। पर वहाँ लोगों ने ये समझा कि भारत की सरकार उनके अंदरूनी मामले में दखल अंदाजी कर रही है।
आपको ठीक है, ये बता दिया जाए। एक चीज़ ये भी याद रखना, श्रीलंका एक ऐसा देश है जिसने जनसंख्या पे नियंत्रण पा लिया है और अर्थव्यवस्था का सबसे पहले उदारीकरण करा था। दो पॉइंट है, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। पेपर में एक बार ये क्वेश्चन आया हुआ है कि दक्षिण एशिया का कौन सा देश है जिसने अपनी अर्थव्यवस्था का उदारीकरण किया सबसे पहले, तो हमारा आंसर होगा श्रीलंका। इसके बाद एक है कि आइसलैंड और नॉर्वे ने दोनों पक्षों के बीच में समझौता करवाया है। ठीक है, भारत और श्रीलंका के बीच में समझौता करवाने की कोशिश की है आइसलैंड एंड नॉर्वे ने। तो दोस्तों यहाँ से ये टॉपिक हो गया। अगला टॉपिक है हमारा भारत और पाकिस्तान संघर्ष। तो भारत और पाकिस्तान के बीच में संघर्ष आपको पता ही है कैसे क्या है। तो दोस्तों अगला टॉपिक है हमारा भारत पाकिस्तान संघर्ष। भारत और पाकिस्तान संघर्ष एक कभी ना खत्म होने वाली लड़ाई है। आपको पता है भारत और पाकिस्तान के बीच में हमेशा तनातनी रहती है। हमारे इससे चार युद्ध हुए, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा। पहला हुआ है उन्नीस सौ सैंतालीस अड़तालीस में, उस पर उस टाइम पे नेहरू जी प्रधानमंत्री थे। कश्मीर मुद्दे पे कश्मीर के दो हिस्से हो गए थे इसी टाइम पे। एक जम्मू कश्मीर जो हम भारत में है वो तो जम्मू कश्मीर है, जो दूसरा पाकिस्तान में चला गया वो पीओके है। अब मान लो मैं यहाँ पे आपको इस तरीके से बनाता हूँ, ये है हमारा जम्मू कश्मीर। तो आपको पता होगा अगर आप मैप में देखोगे तो ये जो हिस्सा है ना कुछ, ये चला गया पाकिस्तान के हाथ में, इसको बोलते हैं पीओके। और जो बचा हुआ है वो है भारत का, जिसको बोलते हैं जे एंड के, यानी जम्मू और कश्मीर। तो ये सारी घटना हुई थी उन्नीस सौ सैंतालीस अड़तालीस के दौरान। दूसरा युद्ध हुआ 1965 में, शास्त्री जी, लाल बहादुर शास्त्री जी देश के प्रधानमंत्री थे, उस टाइम पे हुआ था। तीसरा युद्ध हुआ 1971 में, इंदिरा गांधी उस टाइम पे प्रधानमंत्री थी। ये बांग्लादेश वाला युद्ध अभी पढ़ा है ना हमने, बांग्लादेश संकट, सेम ये वही 1970 वाला युद्ध था। 99 में चौथा युद्ध हुआ था हमारा 1999 में, जिसको कारगिल युद्ध कहते हैं। अब आपको कमेंट बॉक्स में ही मैंने खालिस्तान डाल रखा है, कमेंट बॉक्स में आपको जवाब देना है कि 1999 में भारत के प्रधानमंत्री कौन थे जिस टाइम पे कारगिल युद्ध हुआ है। ठीक है दोस्तों, तो आप इसका जवाब मुझे सर्च करके दो। यहाँ पे एक बात इंपॉर्टेंट है कि उन्नीस में भारत ने राजस्थान के पोखरण में परमाणु परीक्षण किया था और उसके बाद 1999 में पाकिस्तान ने बलूचिस्तान में चगाई की पहाड़ियों में अपना परमाणु परीक्षण किया। आपको एक बात और बता दूं, जब ये भारत ने भारत और पाकिस्तान के परीक्षण हुए थे ना, तो इससे ना अमेरिका जैसे देशों ने बहुत ज़्यादा मतलब भारत पे तो रातों रात प्रतिबंध लगा दिए थे। ठीक है, तो ये हमारे परमाणु परीक्षण है। भारत ने पहला परमाणु परीक्षण 1974 मई में किया था, दूसरा परमाणु परीक्षण भारत ने उन्नीस में किया था। आपको ये बातें याद करनी है और मैं जो आपको बताता हूँ आप रजिस्टर अपने साथ रखा करो, पॉज करके वीडियो को नोट डाउन जरूर कर लिया करो। अगला टॉपिक है कि भारत तथा पाकिस्तान दोनों ही सरकार एक दूसरे पर आरोप लगाती हैं। भारत कहता है कि पाकिस्तान लुके छुपे ढंग से हिंसा करता है, पाकिस्तान की सरकार जो है उग्रवाद को बढ़ावा देती है, अलगाववाद को बढ़ावा देती है और जो आतंकवादी लोग हैं उनको पैसा देती है, ट्रेनिंग देती है, हथियार देती है, ऐसा कहता है भारत। ठीक है, और उन्नीस से उन्नीस सौ पंचानवे में खालिस्तान में आतंकियों को गोले बारूद देता है पाकिस्तान, ये सारा काम करते आया है। लेकिन पाकिस्तान की सरकार है वो हम पे उल्टा आरोप लगा देती है। क्या आरोप लगाती है पाकिस्तान, ये भी समझ लो। पाकिस्तान कहता है कि भारत सरकार खुफिया एजेंसी, भारत सरकार और जो हमारी खुफिया एजेंसी है वो सिंध और बलूचिस्तान यानी कि पाकिस्तान में समस्या भड़काने की कोशिश करती है, ऐसे आरोप लगा रहा है पाकिस्तान भारत पे, जबकि हमारी तरफ से ऐसा कुछ है भी नहीं, लेकिन फिर भी हमारे ऊपर ऐसे आरोप लगाए जाते हैं। अगला है सिंधु समझौता।
1960 में क्या हुआ था कि भारत और पाकिस्तान के बीच में सिंधु जो नदी है इसके जल बंटवारे को लेकर एक समझौता हुआ था, जो विश्व बैंक ने यानी वर्ल्ड बैंक ने करवाया था। नेता कौन थे? भारत की तरफ से कौन थे? हमारे पंडित जवाहरलाल नेहरू थे, उधर से अयूब खान रहे होंगे। आप ये सर्च कर सकते हो उसमें गूगल में। इसके बाद है विवाद के मुद्दे। आपको पता है भारत और पाकिस्तान के बीच में अगर विवाद के मुद्दे आ जाएं तो कश्मीर है सबसे बड़ा मुद्दा, कश्मीर को लेकर होती है लड़ाई। फिर गुजरात है हमारा, जो गुजरात है मैप में कुछ इस तरीके से दिखेगा आपको गुजरात। तो गुजरात में जो एक जगह है रन, रन में एक जगह है कक्ष, कक्ष में एक जगह है सरक्रिक रेखा। गुजरात, रन, कक्ष और सरक्रिक रेखा। तो इस सरक्रिक रेखा वाली जगह पे विवाद है। पाकिस्तान कहता है कि ये पाकिस्तान का है, लेकिन ये है तो भारत का, लेकिन फिर भी वो इस पर अपना दावा करता है। तो ये समस्या। नदी जल बंटवारे को लेकर विवाद हो जाता है, विचारों को लेकर विवाद हो जाता है कि भारत और पाकिस्तान के विचार जो हैं वो आपस में नहीं मिल पाते हैं दोस्तों। तो एक ये रीजन हो सकता है। तो दोस्तों मैं काफ़ी जल्दी पढ़ा रहा हूँ, आपको अच्छे से समझ में आएगा। अगर आप एक बार दो बार वीडियो देखोगे और उसके बाद एनसीईआरटी पढ़ोगे तो आपको सब कुछ अच्छा अच्छे से समझ में आएगा। जल्दी जल्दी मैं इसलिए बता रहा हूँ ताकि कहीं ऐसा ना हो कि मतलब वीडियो ज़्यादा लंबी हो, आपको कम टाइम में हमें ज़्यादा बताना होता है, तो इसी तरीके से हो सकता है। आपको समझ में आए तो कमेंट बॉक्स में यस जरूर लिख देना। अगला देखो टॉपिक हमारा क्या है। ये पेपर में बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आता है दोस्तों, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है हमारे लिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि भारत और बांग्लादेश है, इसके बीच में तीन मुद्दे ऐसे बताने हैं, तीन विवाद के मुद्दे बताने हैं और तीन सहमति के मुद्दे बताने हैं। ऐसे क्वेश्चन पेपर में आता है और ये बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। अगर लास्ट ईयर के आप पेपर उठाओगे तो बहुत सारे पेपरों में आपको ये क्वेश्चन मिलेगा। तो विवाद के मुद्दे पढ़ लेते हैं, हमने इधर लिख रखे हैं। विवाद क्या है? गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी का जो पानी है, जल बंटवारा, उसको लेकर भारत और बांग्लादेश के बीच में विवाद है। आपको पता है कि अवैध रूप से बहुत सारे लोग, बांग्लादेशी लोग भारत में आके बस गए हैं, ठीक है, इसका विवाद है। भारत कहता है कि बांग्लादेश को कि बहुत सारे लोग भारत में अवैध रूप से रह रहे हैं, लेकिन बांग्लादेश इसको मना कर देता है, कहता है नहीं भाई हमारे लोग वहां नहीं रह रहे। तो एक ये विवाद का है। तीसरा है कि भारत विरोधी कट्टरपंथ, यानी भारत विरोधी जो आतंकवाद है ना, बांग्लादेश की जमीन से आतंकवाद फैल रहा है और बांग्लादेश उस पर रोकने लगा रहा, तो ये कि ये बड़ी समस्या है। फिर सेना जो है हमारी वो पूर्वोत्तर की तरफ जाए तो ये रास्ता नहीं देता, बांग्लादेश हमको रास्ता नहीं देता, ये कि ये बड़ी समस्या है। फिर क्या है कि म्यांमार को बांग्लादेशी इलाके से होकर अगर हम भारत, अगर अगर हम म्यांमार को बांग्लादेश के रास्ते से होकर, आपको पता है पहले बांग्लादेश आएगा उसके बाद म्यांमार आएगा, इधर इंडिया है, अगर हम यहाँ से पाइपलाइन ले जाते हैं म्यांमार की तरफ तो जाएगा तो बांग्लादेश के ऊपर से ही। तो जब हम उसके ऊपर से प्राकृतिक गैस निर्यात करने के लिए पाइपलाइन वगैरह ले जाते हैं तो ये क्या करता है, मना करता है कि हमारे यहाँ से नहीं जानी चाहिए। तो ये सारे पॉइंट है विवाद के। अब दूसरा क्वेश्चन इसी का ये बनेगा कि सहमति के पॉइंट बताओ, किन बातों पे सहमति है। तो दोस्तों दूसरी तरफ जो है पॉइंट ये सहमति के हैं। तो आप देखो पिछले दस वर्षों में आर्थिक संबंध बहुत मजबूत हुए हैं भारत और बांग्लादेश के बीच में। बांग्लादेश भारत की पूरब चलो की और की जो नीति है उसका हिस्सा है। पूरब चलो की और नीति क्या है, यानी हम आसियान देशों से, कुछ समझौते कर रहे हैं, कुछ मतलब व्यापार वगैरह कर रहे हैं, वो हमारी पूरब चलो की ओर की नीति है और हमने इसमें बांग्लादेश को भी अपने साथ रखा है। तो ये दूसरा पॉइंट होगा। आपदा प्रबंधन, पर्यावरण की समस्या, इनमें भी भारत और बांग्लादेश आपस में क्या कर रहे हैं, सहयोग कर रहे हैं। और आपको एक बात और अच्छी पता लगेगी कि कि भारत और बांग्लादेश का पहले व्यापार बहुत कम था, अब वो व्यापार बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है धीरे धीरे। तो एक ये अच्छा पॉइंट हो जाएगा। तो ये है सहमति के, यानी ये पॉजिटिव पॉइंट है, और ये है विवाद के, यानी ये नेगेटिव पॉइंट है। तो दोस्तों दोनों ही पॉइंट आपको अच्छे से आने चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये। अब लास्ट हमारा जो टॉपिक बचा है इसको और पढ़ लेते हैं हम, भारत और नेपाल के बीच में संबंध कैसे हैं और मनमुटाव कैसा है। तो दोनों के बीच में सकारात्मक यानी पॉजिटिव और नकारात्मक यानी नेगेटिव। पहले पॉजिटिव पढ़ लेते हैं कि दोनों के बीच में संबंध मधुर है। आपको पता है दोनों देशों के बीच में एक संधि हो रखी है। संधि क्या हो रखी है कि भारत से लोग नेपाल में और नेपाल से लोग भारत में बिना वीजा के आ सकते हैं। ठीक है, कोई पासपोर्ट वीजा वगैरह की जरूरत नहीं पड़ती, आराम से आ सकते हैं एक दूसरे के देश में। बहुत अच्छा समझौता है ये। तीसरा क्या है, व्यापार, वैज्ञानिक सहयोग, प्राकृतिक संसाधन, बिजली उत्पादन, जल प्रबंधन, इन मुद्दों पर सहमति हो रही है। और आपको पता है कि भारत जो है वो नेपाल को बहुत ज़्यादा मदद करता है। नेपाल के वहाँ पन बिजली परियोजना या और काफ़ी परियोजनाएँ हैं जिसमें भारत ने बहुत मदद करी है। तो ये तो हो गए भारत और नेपाल के बीच में सकारात्मक। अगर हम बात करें नेगेटिव की, तो नेगेटिव भी है कि व्यापार से संबंधित कुछ मनमुटाव हैं। आपको पता है क्या कि जो नेपाल है वो चाइना के करीब जा रहा है, चाइना जानबूझकर उसको अपने करीब लाने की कोशिश करता है, तो ये भी एक मनमुटाव का कारण बन जाता है। नेपाल और चीन की जो नज़दीकी है इससे भारत चिंतित रहता है। नेपाल सरकार भारत विरोधी तत्वों के खिलाफ कदम नहीं उठाती। आपको पता है नेपाल से भी क्राइम होता है भारत के लिए, या भारत में आतंकवादी हमले इस तरीके से वहां से मतलब आतंकवादी भारत की ओर हमले करते हैं, तो इस चीज़ के खिलाफ नेपाल की सरकार कदम नहीं उठाती। फिर माओवादी लोग हैं, माओवादी आपको पता है नक्सलवाद बहुत बड़ी समस्या है भारत में, और ये नक्सलवाद यहीं से पनपी है, वहीं के माओवादी लोगों से पनपी है। नक्सलवाद पे मैंने पूरा एक वीडियो बनाया है, अगर आप नक्सलवाद के बारे में जानना चाहते हैं तो आप उस वीडियो को जरूर सर्च करें और आप उसके बारे में जान सकते हैं। आगे दोस्तों क्वेश्चन है कि नेपाल को लगता है कि भारत उनकी पनबिजली परियोजना को हथियाना चाहता है, यानी भारत जो है उसकी पनबिजली परियोजना को हथियाना चाहता है, ऐसा लगता है नेपाल को, जबकि भाई नेपाल के पास ऐसा कुछ है नहीं ज़्यादा, हम क्यों हथियाएंगे, हमारे पास पहले ही सब कुछ है। तो ये एक समस्या आ जाती है दोस्तों। तो दोस्तों मैंने ये पूरा का पूरा टॉपिक आपको ख़त्म करके दिया है काफ़ी कम समय में। आप वीडियो को एक बार और कम से कम दो बार तो आप जरूर देखो, दो बार देखने के बाद आप एनसीईआरटी को पढ़ोगे तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ उसे लाइक ज़रूर करें, शेयर करें अपने दोस्तों में, और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आपको सारी नोटिफिकेशन मिले। नोटिफिकेशन आपको तब मिलेगी जब आप बेल आइकन पे क्लिक करोगे। बेल आई सब्सक्राइब करो, उसके बाद बेल आइकन, जो बेल आइकन है उस पर क्लिक कर दो। क्लिक करते ही आपको सारी नोटिफिकेशन हमारी नई वीडियोज़ की मिल जाया करेगी। तो दोस्तों पसंद आए तो शेयर ज़रूर करना। धन्यवाद।